नमस्कार, swarajexpress में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कविता पांडे। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ। इंदौर से रविवार को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह मध्य प्रदेश के आगामी विधानसभा चुनाव का शंखनाद करेंगे। इस आयोजन को लेकर BJP के राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय ने पत्रकार वार्ता ली। उन्होंने बताया कि पन्ना प्रभारी से लेकर बूथ प्रभारी तक के 50,000 कार्यकर्ताओं को अमित शाह संबोधित करेंगे। मध्य प्रदेश में इस साल के अंत में विधानसभा चुनाव होना है और BJP ने अपनी तैयारी जो है वो तेज कर दी है। BJP की तैयारी की कमान केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने अपने हाथ में ले ली है। अब शाह रविवार को फिर भोपाल आएंगे और BJP नेताओं के साथ चुनावी रणनीति पर चर्चा करेंगे। इंदौर से रविवार को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह मध्य प्रदेश के आगामी विधानसभा चुनाव का शंखनाद करेंगे। इस आयोजन को लेकर BJP के राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय ने पत्रकार वार्ता ली। उन्होंने बताया कि पन्ना प्रभारी से लेकर बूथ प्रभारी तक के 50,000 कार्यकर्ताओं को अमित शाह संबोधित करेंगे। कैलाश विजयवर्गीय ने कहा कि पिछले चुनाव में हम ओवर कॉन्फिडेंस में थे और हमसे चूक हो गई थी, लेकिन इस बार भाजपा का कार्यकर्ता उत्साह से भरा है और सक्रिय है। बोगस सर्वे दिखाकर प्रदेश की जनता को कंफ्यूज करने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने कहा कि शाह ने चुनाव अभियान की शुरुआत इंदौर से की और इस सम्मेलन को कराने का मौका हमें दिया है।
संभाग से आएंगे और यहाँ हमने पन्ना प्रमुख को भी बुलाया है इंदौर जिले में और इंदौर शहर में, उनकी संख्या लगभग 35,000 है। तो इस प्रकार 50,000 कार्यकर्ताओं का ये शुद्ध कार्यकर्ता है भारतीय जनता पार्टी संभाग के, उनका सम्मेलन नहीं है।
और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ भोपाल से संवाददाता BJP कार्यालय से संजय डोंगर डिवे जुड़ गए हैं। संजय, शंखनाद करने आ रहे हैं, विधानसभा चुनाव है और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का दौरा है और बुधवार को ही इससे पहले अमित शाह आए हैं। क्या कुछ इस बारे में कहेंगे आप, दौरे को किस तरह से देखते हैं?
बिल्कुल कविता, अगर देखा जाए तो 20 से 22 दिन के ही अंदर गृह मंत्री अमित शाह, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का ये तीसरा दौरा है।
जी
अगर हम ये कहने में कहीं अतिशयोक्ति नहीं होगी कि मध्य प्रदेश के जो विधानसभा चुनाव हैं उसको लेकर जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी मैदान में उतरी है, उसी के अंतर्गत अब मध्य प्रदेश में जो गृह मंत्री अमित शाह का दौरा हो रहा है, उसी को लेकर कल एक भोपाल में प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी आयोजन किया जा रहा है। क्योंकि इससे पहले उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुई, लेकिन कल मिंटो हॉल में जिस प्रकार से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी आयोजन किया जा रहा है, जिसमें कई चुनिंदा पत्रकारों को वहां पे बुलाया जाएगा और अपनी बात रखेंगे।
जी
उसके बाद जो उनका इंदौर का दौरा है, जिस पर जो बताया जा रहा है, जैसे आप अभी जो इंदौर संवाददाता ने खबर दी थी कि कैलाश विजयवर्गीय ने वहां से अभी एक पत्रकार वार्ता ली और वहां पर 50,000 अपने कार्यकर्ताओं की उपस्थिति का बताया। बिल्कुल अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि जो शंखनाद है कल इंदौर से इसका प्रारंभ हो जाएगा और जो विधानसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर जो चर्चाएं हैं, जिस प्रकार से प्रोग्राम के आयोजन बताया जा रहा था कि कई वरिष्ठ नेताओं से भी मुलाकात होगी, क्योंकि जो नाराजगी है उन लोगों को भी
जी जी
पास बुलाया जाए, तो इनसे जोड़ने का भी काम यहाँ पे गृह मंत्री अमित शाह कर रहे हैं। साफ कह सकते हैं कि जिस प्रकार से केंद्रीय नेतृत्व ने जिस प्रकार से कमर कसी है विधानसभा चुनाव को लेकर, चाहे जेपी नड्डा जो राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने आज ही अपनी टीम का भी ऐलान कर दिया है, तो इसी को लेकर ही कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं अब जो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का दौरा है मध्य प्रदेश के लिए एक और भारतीय जनता पार्टी के लिए एक महत्वपूर्ण दौरे माने जा रहे हैं, क्योंकि इसी से आने वाले विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी अपनी तैयारियों को लेकर मैदान में उतरेगी और योजनाओं किस प्रकार से चुनाव को लड़ा जाए या किस प्रकार की रणनीति बनाई जाए, इसके ऊपर चर्चाएं बिल्कुल प्रारंभ हो गई है।
जी
जी
जी बिल्कुल संजय, यदि कहा जाए जितनी जल्दी जल्दी दौरे हो रहे हैं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का, कहा जा सकता है कि अमित शाह ने अपने हाथों में मध्य प्रदेश की जो कमान है वो ले ली है, ताकि इस बार कोई चूक नहीं होनी चाहिए। हालांकि कैलाश विजयवर्गीय ने कहा भी कि पिछली बार चूक हुई थी, वो चूक इस बार नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल कविता, बिल्कुल हम ये कह सकते हैं 2018 के चुनाव में जिस प्रकार से हमने देखा था कि वरिष्ठ नेता भी बता रहे थे कि कहीं ना कहीं ओवर कॉन्फिडेंस था, लेकिन भारतीय congress ने उस टाइम अपना पल्ला भारी बनाया था। अब की बात करी जाए तो अब जिस प्रकार से केंद्र नेतृत्व, जो भारतीय जनता पार्टी का केंद्र नेतृत्व है, उन्होंने अपनी कमान मध्य प्रदेश के चुनाव को लेकर और अन्य जेलों के राज्यों के चुनाव को लेकर अपने हाथ में कमान रखी है। ये दौरे जो हो रहे हैं, जो क्योंकि
संजय जी, आपको रोकना चाहूंगी, हमारे साथ BJP के वरिष्ठ नेता शंकर तिवारी जी जुड़ गए हैं, शंकर लाल जी जुड़ गए हैं और राकेश सिंह यादव जुड़ गए हैं इंदौर से। सबसे पहले शंकर लाल जी के पास चलते हैं। शंकर जी, किस तरह से देखें जिस तरह से इसी महीने में तीसरी बार गृह मंत्री अमित शाह एमपी दौरे पर आ रहे हैं?
बहुत अच्छे से जानती हैं, भारतीय जनता पार्टी 12 महीने निरंतर 24 घंटे काम करने वाली पार्टी है। इसका कार्यालय कार्यक्रम निरंतर चलता है, चुनाव हो या कोई भी कार्यक्रम हो, दिल्ली का नेता हो और चाहे पन्ना प्रमुख हो, हम सब पूरी एक आत्मता के साथ पूरे भाव से जुड़ते हैं। और आज जब चुनाव नजदीक है तो निश्चित रूप से माननीय अमित शाह जी, माननीय मोदी जी, माननीय वैष्णव जी, माननीय यादव जी, ये सारे लोग लगेंगे। अब इसमें congress पार्टी को अगर लग रहा है कि क्यों लगे हैं, तो आप पिछला इतिहास भी देख लीजिए। पिछले समय में भी कभी भी कोई कार्यक्रम हो तो वो मुख्यमंत्री हो, चाहे प्रधानमंत्री हो, चाहे सामान्य कार्यकर्ता हो, हम सब लोग पूरे दैव योग से लगते हैं। और इस नाते इस बात को रेखांकित करना कि अमित शाह जी गए और आए, अरे अभी तो कई बार आएंगे और अन्य दलों के नेता भी आएंगे, बाकी आएंगे और जाएंगे। पर BJP के पास यहाँ नेटवर्क है, BJP का एक एक कार्यकर्ता उत्साह से भरा हुआ है। अभी इंदौर में जो मतदान केंद्रों के अध्यक्षों का, पन्ना प्रमुखों का अधिवेशन होना है, उसके बाद देखिएगा आप स्वयं अनुभवी हैं कि क्या माहौल बनता है प्रदेश का। और अभी जो यात्राएं निकलनी है, जन आशीर्वाद यात्रा और विकास यात्रा, उन यात्राओं को अलग अलग संभागों से निकाला जाना है। एक इंदौर से निकलेगी, अलग अलग वरिष्ठ नेता उसको लीड करेंगे। और उस यात्रा में अभी आदरणीय मुख्यमंत्री जी की शिवराज जी की विकास पर्व चल रहा है, वे एक एक जगह जा करके और करोड़ों रुपए के काम की सौगात दे रहे हैं। और इस नाते ये कार्यक्रम अब निरंतर चलने वाले हैं। और congress को तकलीफ ये है कि congress के पास राहुल और प्रियंका, इसके अलावा नहीं है कोई नगरिया बजाने वाला भी। और हमारे यहाँ एक से एक नेता है डंका बजाने वाले। तो भाई साहब अभी प्रियंका आ चुकी, ग्वालियर भी आ चुकी, जबलपुर भी आ चुकी, और उसके बाद राहुल भैया भी आ रहे हैं, व्यवहारी यही शहडोल जिले में है, तो उनका भी आना स्वागत है। और हमारे नेता तो आंदोलनात्मक ढंग से ही जीवन में काम करते हैं।
ठीक है, राकेश जी से जवाब ले लेते हैं। राकेश जी क्या कुछ कहेंगे?
देखिए, बहुत साफ और स्पष्ट है कि कमलनाथ जी के नेतृत्व के आगे जो प्रदेश का नेतृत्व है, शिवराज सिंह चौहान जी का, सिंधिया जी या अन्य नेता, वह अमित शाह जी को लग रहा है कि वो काफी छोटे और बौने साबित हो रहे हैं।
जी
कहीं ना कहीं हार का डर सता रहा है। हार का डर इसलिए नहीं कि सरकार एमपी की चली जाएगी, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता अमित शाह जी को कि एमपी की सरकार रहे या चली जाए। फर्क इससे पड़ता है कि जो लोकसभा का आने वाला चुनाव है, जो 29 सीटें हैं, जिसमें से 28 भाजपा के खाते में थी पिछली बार, वो सीटें अगर गड़बड़ हो गई हिंदी प्रदेशों से, तो दक्षिण से तो BJP का सुपड़ा साफ हो रहा है लोकसभा में, तो ये कवर कहाँ से होगा? उसकी चिंता को लेके अमित शाह जी का जो बार बार दौरा है वो ये सिद्ध करता है कि शिवराज जी की जो विश्वसनीयता थी वो समाप्त हो चुकी है, अन्य नेताओं की जो विश्वसनीयता थी वो समाप्त हो चुकी है। लेकिन Amit शाह जी और उनके साथ कैलाश
You want time.
तिवारी जी सुन लीजिए।
विजयवर्गीय जी, सुन तो लीजिए, अमित शाह जी और कैलाश विजयवर्गीय जी जो दावा कर रहे हैं, ये दावा उन्होंने कलकत्ता में किया था, यही जोड़ी वहां काम कर रही है। खूब बड़े बड़े दावे थे, इतनी सीटें आ रही हैं, इतने मतों से जीत रहे हैं। रिजल्ट आया तो कैलाश विजयवर्गीय जी इंदौर आ गए, अमित शाह जी दिल्ली चले। अब वही जोड़ी फिर आके यहाँ दावे बड़े बड़े कर रही है कि हम ऐसा कर देंगे, वैसा कर देंगे। पिछली बार गलती कहाँ हुई? जनता ने आपको बाहर कर दिया था 2018 में, सीटें नहीं मिली थी, आपके कारनामे ऐसे थे। अब आप पिछले दरवाजे से फिर सत्ता में आ गए सिंधिया की गद्दारी की वजह से। उसको आप ये बोलते हैं कि वो आपकी जीत थी, तो ये गलतफहमी है। जनता अब दोनों बातों का बदला लेना चाहती है। पिछली बार जो धोखाधड़ी लोकतंत्र के साथ हुई उसका, और इन 2.5 सालों में जो भ्रष्टाचार हुआ जम के, जो लूटा पार्टी सिंधिया के मंत्रियों ने करी, भाजपा के कई नेताओं ने करी, उसका भी बदला लेना चाहती है। तो अब जब आप दोनों चीजों का बदला लेना है, अमित शाह जी समझ चुके हैं ये स्थिति कि जो हालात बनना है वो मतलब विकट बनने की स्थिति बनती जा रही है। हो सकता है कि अभी 1-2 दौरों के बाद उनको अपना मुख्यालय भोपाल ही बनाना पड़े। अगर नहीं बनाएंगे तो बहुत बड़े मतों से हार होगी, बहुत बड़ी सीटों से हारेंगे। अभी जो अनुमान है भाजपा को या अन्य दलों को या अन्य सर्वे में आधार अनुमान सीधा सीधा आ रहा है कि लगभग 130 से ऊपर congress जाने की संभावना है। तो ऐसी परिस्थिति में इनका ये दावा करना कि अमित शाह जी तो रेगुलर वे में आ रहे हैं या प्रधानमंत्री जी आएंगे, सभी चुनाव में सब आते हैं, लेकिन इस तरह से लगातार 4-4 दिन बाद आके समीक्षा करना, बूथ प्रबंधकों की बैठक करना, देश के गृह मंत्री मणिपुर वाला इतना बड़ा मामला है, उसको छोड़ के उनको मध्य प्रदेश में 5-5, 6-6 घंटे गुजारना पड़ रहा है। तो ये तो मजबूरी है ना, वो समझ चुके हैं कि आप जीतना बहुत असंभव है, और अगर यहाँ गए तो Chhattisgarh में भी बुरा हाल होना है, राजस्थान में भी बुरा हाल होना है। तो तीनों प्रदेशों में कोशिश यही करेंगे कि स्थिति ऐसी बने कि विकट स्थिति ना बन जाए कि लोकसभा के चुनाव में सरकार ही चली जाए। तो इस वजह से ये सारी कोशिशें की जा रही हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो अपनी कोशिश में सफल होंगे, क्योंकि जब जनता विरोध में आती है तो फिर कोई भी सत्ता हो वो सत्ता चली जाती है।
ठीक है तिवारी जी, शंकर लाल तिवारी जी,
मैं इनसे ये कह रहा था, बड़ी अच्छी बात इन्होंने कही। मैं इनसे जानना चाहता हूँ कि पिछली बार इनने कौन सी तोप चला दी थी? 5 सीट अकेले, इनके झूठे वायदे कर्जा माफी का, इनने किसानों को ठगा छला, काठ की हांडी बार बार नहीं चलती, बेरोजगार नौजवानों को बेरोजगारी का भत्ता देंगे, 1 रुपए नहीं दिए किसी को। किसान का कर्जा माफ करेंगे, अभी चिल्लाएंगे 27 लाख का कर दिया है, 25% एक आदमी के 2 लाख का कर्जा माफ नहीं हुआ।
2018 में BJP हारी क्यों थी उसका जवाब दे दीजिए।
आप अगर बात कर रहे हो, देखो यार मैं बीच में नहीं बोल रहा था, मैं फोनों पे कर रहा हूँ, थोड़ी सी डिसिप्लिन तो रखो।
BJP हारी क्यों थी? शंकर लाल जी ये जवाब दे दीजिए, BJP हार के घर क्यों बैठी थी?
है?
डिसिप्लिन में हो गया, आप झूठ बोल रहे हो, जरा झूठ का सच भी तो समझो।
मैं ये कह,
डिसिप्लिन में जब रहेंगे कि जब आप सच बोलोगे। आप बुजुर्ग हो, वरिष्ठ हो तो मान्य करते हैं आपको, लेकिन झूठ क्यों बोल रहे हो?
अरे हम सच तो तेरे से पूछ के नहीं बोलेंगे, समझे? तुमसे
अच्छा, झूठ भी बोलोगे, वो भी
शंकरलाल तिवारी जी, शंकरलाल तिवारी जी
पूछ के नहीं बोल रहे
स्वीकार करें।
प्लीज मर्यादा में रहिए,
और हम भी आपसे पूछ के नहीं बोलेंगे। आपको जो बोलना था आप
बदतमीजी पर उतरा है
सम्मानजनक।
बोले
आप तो बदतमीजी पर उतरा है, यही सिखाती है आपको आरएसएस, यही सिखाती है भाजपा।
देखिए शब्दों का बहुत सोच समझकर आप दोनों प्रयोग कीजिए प्लीज।
जरा सोचिए, आप जिस तरीके से बोल रहे हैं ना, वो बदतमीजी कहलाती है।
नहीं, पर बताइए मैं एक शब्द इनके बीच में बोला हूं क्या?
आरोप लगाइए लेकिन शब्दों का तो इस्तेमाल गलत मत कीजिए।
आपकी बदतमीजी कहलाती है। बोलने का अधिकार सबको है, बोलना बंद कर देंगे क्या आपका लोकतंत्र में?
कुछ सुनाई, एक तो फोनों पे तो स्पष्ट सुनाई नहीं देता।
बोलने पे आप पाबंदी लगा देंगे? आप गलत बोलेंगे तो विरोध होगा उसका, समझ में आया आपको?
अरे गलत बोलेंगे तो तुम आत्महत्या कर लेना भैया, मैं नहीं जानता हूँ।
हाँ, अरे गलत बोलो तो जरा
गलत
एक टीवी पे
आप तरीके से बोलो।
बोलेंगे तुमसे पूछ के नहीं बोलेंगे और तुमको खुश करने के लिए नहीं बोलेंगे।
आप बदतमीज, आप चैनल पर बदतमीजी करोगे, कुछ भी बोलोगे, जनता के सामने गलत बात करोगे, गलत चीजें मत बोलिए।
प्रदेश को तुमने ठगा है किसानों का कर्जा माफ करने के नाम पर, बेरोजगार नौजवानों को भत्ता देने के नाम पर तुमने ठगा है।
आपको शायद यही सिखाते हैं अमित शाह,
और जो बात कर रहे हो लोकतंत्र की हत्या, पूरे देश के अंदर इमरजेंसी लगा के पूरे देश को जेल बनाने वाले, अखबारों पर सेंसरशिप लगाने वाले, और इतने ही नहीं अपने विधायकों को दुत्कारने वाले, और उसके बाद तुम किस मुंह से कह रहे हो मेरे भैया?
वो तो की है ना, लोकतंत्र की हत्या करने वाले एक नंबर के व्यक्ति आप ही हो।
उपचुनाव हुए, उपचुनाव में वो विधायक जीत कर, उपचुनाव में वो विधायक जीत करके आए, उसके बाद भी आप लोकतंत्र की बात कर रहे हो।
अच्छा, लाल कृष्ण आडवाणी को तो गले में बिठा रखा है माला टांग के आपने, है ना? आडवाणी जी का क्या हाल करा मोदी जी ने, मालूम है आपको? आडवाणी जी का क्या हाल करा शंकर लाल जी, पता है आपको? आप किसी बातें करते थे वो भी घर बैठ गए, और आप तो खुद घर बैठे हुए हो।
मैं कह रहा हूं ना कि लोकसभा का जब चुनाव हुआ 18 के बाद 19 में, तो कितनी सीट जीते थे अकेले नकुलनाथ?
आपका क्या हाल हुआ ये भी तो बताओ। आपका क्या हाल हुआ BJP में, वो भी तो बताइए।
लोकसभा का चुनाव तुरंत बाद हुआ, 4 महीने बाद विधानसभा के, विधानसभा में 5 सीट धोखे से जीत गए थे।
आपकी क्या स्थिति है? तो आपकी खुद की क्या स्थिति है तो बोलिए।
इस बार आटे दाल का भाव पता लग जाएगा। इस बार आई के आंकड़े में नहीं रहने वाले तुम।
ये तो आप जनता को पता चल गया आटे दाल के भाव क्या हो रहे हैं, जनता समझ रही है आटे दाल के भाव।
इस बार बता रहा हूं ना कि इस बार जी
शंकरलाल तिवारी जी, जिस तरह से गृह मंत्री अमित शाह महीने में तीसरी बार आ रहे हैं और 3 दिन बाद फिर आ रहे हैं, तो क्या स्थानीय नेताओं पर विश्वास नहीं रहा?
नहीं, विश्वास की बात नहीं है, ये होमवर्क है।
जितनी जल्दी
ये इसमें विश्वास के आप अच्छी बात सोच रहे हैं। अपन हम अपने मुख्यमंत्री में विश्वास नहीं करेंगे, प्रदेश के अध्यक्ष में विश्वास नहीं करेंगे, प्रदेश के वो सबका काम विभाजन कर रहे हैं और सारी चीज की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। मेरी पार्टी एक व्यवस्था से चलती है, एक विधि विधान से चलती है।
लेकिन congress तो कह रही है कि BJP को हार का डर सता रहा है, इसीलिए अमित शाह का दौरा हो रहा है इतना।
ऐसा है कि congress क्या कह रही है कि उसको कहना चाहिए विपक्ष में है, पर पूरे प्रदेश की स्थिति जो है वो समझ रहे हैं कि उनके हाथ से तोते उड़ चुके हैं।
हम्म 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 हम्म
उनके अंदर न आपस में एकता है। हमारे तो अमित शाह जी आकर के और सबको बैठा करके काम बांट के चले गए।
हम्म
पूरे प्रदेश के अंदर 5 यात्राएं होंगी जो एक एक गांव में जाएंगी, हजारों किलोमीटर चलेंगी, आम आदमी से संपर्क करेंगी।
हम्म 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 हम्म।
फिर भी नतीजा शून्य है, इसलिए तो अमित शाह जी आ रहे हैं।
हम तो इसमें ध्यान दे रहे हैं। और कांग्रेसी क्या कह रहे हैं, कांग्रेसी क्या कह रहे हैं, कांग्रेसी क्यों पगला रहे?
ये सब करने के बाद भी नतीजा जीरो है।
अरे तुम कहाँ हो गए हो?
ठीक है, शंकरलाल तिवारी जी, राकेश जी, आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद चर्चा में जुड़ने के लिए। और फिर से एक बार रुख कर लेते हैं संजय डोंगर डिवे का, जो कि BJP कार्यालय से जुड़े हुए हैं। संजय, कल का क्या कुछ कार्यक्रम है वो हमारे दर्शकों को बता दीजिए।
बिल्कुल कविता, मैं आपको बता दूं कि कल जो केंद्रीय गृह मंत्री वो सुबह भोपाल पहुंचेंगे और कल यहां से उनकी एक पत्रकार वार्ता जो 12 बजे के लगभग मिंटो हॉल में रखी गई है।
जी
यहां के बाद वो जब पत्रकार वार्ता के बाद सीधे एयरपोर्ट से इंदौर के लिए रवाना होंगे और इंदौर में जब एक आम सभा के साथ साथ जो वरिष्ठ नेता है भारतीय जनता पार्टी के, उनके साथ भी उनकी मुलाकात होगी। जैसे ये कहा जा रहा है, जिस प्रकार से बताया जा रहा है कि इंदौर में जिस प्रकार से देखा जाए तो काफ़ी बड़ा क्षेत्र, राजनीति काफ़ी अच्छी वहां से देखने को मिलती है, तो वहां पर किस प्रकार के रणनीति पे चर्चा की जाएगी और कहीं जो नाराज वरिष्ठ जो नेता हैं उनसे भी केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह मुलाकात कर सकते हैं।
जी
कहीं ना कहीं ये देखा जाए तो पूरा दौरा अगर हम कह सकते हैं तो आने वाली विधानसभा की चुनाव को लेकर और मध्य प्रदेश की जो रणनीति है उसके ऊपर चर्चाओं को लेकर गर्म है।
जी
जी।
बिल्कुल संजय, तमाम जानकारी साझा करने के लिए आपका बहुत ही धन्यवाद।